यतेंद्र शर्मा जी का क्वेश्चन है, भाई साहब Parag Parikh Fund में लंबे समय के लिए एक मुश्त निवेश करने का समय आ गया है, कृपया अपना सुझाव दें। मैं अपने एसटीपी द्वारा 10 लाख का एक मुश्त करना चाहता हूँ। तो देखिए, जब हम करते हैं Lumpsum इन्वेस्टमेंट तो यहाँ पे दो तरीके की इन्वेस्टमेंट होती है। एक तो होता है जो हम मार्केट की गिरावट का फ़ायदा उठाने के लिए Lumpsum इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो वो तो बिल्कुल अभी मतलब किसी भी लॉजिक से अभी वो समय ही नहीं है, मार्केट लगातार रैली कर रही है, तो अभी तो वैसा कुछ समय ही नहीं है कि मार्केट का फ़ायदा उठाने के लिए हम Lumpsum करें। दूसरा Lumpsum इन्वेस्टमेंट होता है कि आपके पास पैसा कहीं से ज़्यादा आ गया, बस मार्केट में डाल देना है। तो अगर आपके पास, जैसा कि आप कह रहे हो, लंबा समय है, तो पाँच साल मिनिमम पाँच साल से भी ज़्यादा का समय है, तो Parag Parikh के अंदर में कभी भी पैसा डाला जा सकता है, ऐसा कोई डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना कि ये वो समय नहीं है जहाँ पे मार्केट के, के अंदर अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई है और आप एक मुश्त डाल दो पूरा पैसा उसका फ़ायदा उठाने के लिए, वो टाइम ये बिल्कुल भी नहीं है। वो टाइम कब होता है? जब मार्केट अपने पीक से गिरती है थोड़ा, जैसे अठारह हज़ार के ऊपर है, यहाँ से गिर के अगर साढ़े सत्रह आए तो कुछ पैसा डाला जा सकता है, या सत्रह हज़ार जाए तो कुछ पैसा डाला जा सकता है। अब वो सत्रह हज़ार से अठारह हज़ार जा रही है, अब अठारह से साढ़े अठारह अगर जाएगी तब हम वहाँ पे अपॉर्चुनिटी देखकर, अपॉर्चुनिटी उस टाइम पे अपॉर्चुनिटी क्या है, उस टाइम पे तो रैली कर रही है, उस टाइम पे तो जो गिरावट के टाइम पे हमने डाला था बस उसके प्रॉफिट्स को एंजॉय करना है, उस टाइम पे फ़ायदा उठाने के लिए पैसा नहीं डालना है। ये सब टाइम पे पैसा वही डाला, डाला जाता है जो कि एक्स्ट्रा पैसा कहीं से आ गया है, अब उसकी ज़रूरत है नहीं पाँच साल दस साल के लिए, तो डाल दो, रहने दो मार्केट के अंदर में, हाथ में रख के वैसे भी वैल्यू खत्म होगी पैसे, तो उससे अच्छा मार्केट के अंदर में डाल दो। तो ये चीज़ है, आपको डिसाइड करना है कि आपके पास जो पैसा है वो कैसा है, वो आपने रखा हुआ है मार्केट की अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाने के लिए, तो डेफिनेटली ये अभी वो वैसा मार्केट नहीं है कि उसका फ़ायदा उठाया जा सके। हाँ, आपके पास पैसा है जो कहीं से आ गया है एक्स्ट्रा और उसको बस इन्वेस्ट कर देना है, डाल देना है अगले पाँच दस सालों के लिए, तो फिर ज़रूर डाला जा सकता है। Parag Parikh Flexi Cap एक ऐसा फंड जरूर है।